शरीर के इन अंगों पर तिल का होना होता है बेहद शुभ, कभी नहीं होती धन की कमी, भरे रहते हैं धन के भंडार। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। दोस्तों, वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार किसी भी व्यक्ति के भविष्य और स्वभाव के बारे में राशियों के द्वारा जाना जाता है, लेकिन इसके दोस्तों अलावा व्यक्ति के शरीर में मौजूद तिल के माध्यम से भी व्यक्ति के भविष्य और स्वभाव के बारे में जाना जा सकता है। वैसे ही सामुद्रिक शास्त्र में व्यक्ति के शरीर पर मौजूद अंगों के आकार और तिलों का विश्लेषण करके फलित किया गया है। वहीं यहाँ हम बात करने जा रहे हैं ऐसे तिलों के बारे में जिनका शरीर पर होना बेहद शुभ माना जाता है। साथ ही जिन लोगों के शरीर पर ये तिल होते हैं वो लोग धन संपत्ति के मालिक होते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि तिल का क्या महत्व है और शरीर के किन अंगों पर तिल का होना शुभ माना जाता है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण जी का आशीर्वाद आप सभी पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से राधे राधे जय श्री कृष्ण जरूर लिखें। चलिए दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि तिल के आकार का क्या महत्व है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार तिल के आकार का भी बहुत महत्व होता है। जो बड़े तिल होते हैं वह व्यक्ति के जीवन में खास महत्व रखते हैं। खासकर लंबे तिल सामान्य अच्छे परिणाम देते हैं। अगर किसी व्यक्ति के शरीर पर तिल हो तो उस व्यक्ति को ऐश्वर्य और सुख संपत्ति की प्राप्ति होती है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार किसी भी व्यक्ति के शरीर पर बारह से अधिक तिल होना अच्छा नहीं माना जाता है। शरीर पर तिलों को लेकर अलग-अलग धारणाएं भी हैं। ये भी कहा जाता है कि शरीर के जिस हिस्से पर तिल होता है वो उसके पूर्व जन्म में लगी किसी चोट का निशान होता है। तो ये था दोस्तों तिल का क्या महत्व होता है। आइए अब जानते हैं कि शरीर के किन अंगों पर तिल का होना शुभ माना जाता है। नंबर एक, दाहिने गाल पर तिल होना। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार व्यक्ति के दाहिने गाल पर तिल होना बेहद शुभ होता है। साथ ही ऐसे लोग बहुत कम मेहनत में भी बड़ी कामयाबी पाते हैं और ऐसे व्यक्ति की आर्थिक स्थिति मजबूत रहती है।
इसके अलावा वह अपने पार्टनर के लिए बहुत वफादार होता है। साथ ही उसका अपने पार्टनर के साथ अच्छा तालमेल बना रहता है। नंबर दो, कमर पर तिल होना। दोस्तों, किसी भी व्यक्ति के कमर पर तिल का होना बेहद शुभ माना जाता है। वहीं खास तौर पर अगर किसी स्त्री के बाई कमर पर तिल है तो वो न सिर्फ बहुत धनवान होती है, बल्कि उसका व्यक्तित्व भी बहुत आकर्षक होता है। साथ ही वह परिवार और समाज में अपनी अलग पहचान बनाती है। नंबर तीन, नाक पर तिल होना। मित्रों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन लोगों के नाक पर तिल होता है वो लोग बहुत भाग्यशाली और दूरदर्शी होते हैं। साथ ही जिन लोगों की नाक के अग्रभाग पर तिल होता है उन्हें जीवन में हर सुख सुविधाओं की प्राप्ति होती है और उनका जीवन सुख शांति से बीतता है। नंबर चार, कंधे पर तिल होना। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार किसी महिला के कंधे पर तिल होना उसके लग्जरी लाइफ जीने का संकेत होता है। कहा जाता है कि ऐसी महिलाएं खुद भी साधन संपन्न जीवन जीती हैं और समाज की भलाई के लिए बहुत काम करती हैं। नंबर पाँच, ठुड्डी पर तिल होना। दोस्तों, किसी भी व्यक्ति खासकर महिलाओं की ठुड्डी पर तिल होना बहुत शुभ माना गया है। मान्यता है कि ऐसी महिलाओं के जीवन में कभी भी किसी भी चीज की कमी नहीं होती है। वे आराम से अपना जीवन यापन करती हैं। सबसे खास बात यह है कि ऐसी महिलाओं को जीवन में कभी भी संघर्ष नहीं करना पड़ता है। नंबर छः, कान में तिल होना। अगर मित्रों किसी भी व्यक्ति के कान के किसी भी भाग पर तिल है तो ऐसे व्यक्तियों का जीवन काफी अच्छा होता है। जिन लोगों के कान के पास तिल होता है वे बहुत भाग्यशाली, बुद्धिमान और निर्णय लेने में तेज होते हैं। ये व्यक्ति जीवन जीने के साथ हर क्षेत्र में सफलता हासिल करते हैं और उनको हर एक कार्य में सफलता हासिल होती है। नंबर सात, गले में आगे की तरफ तिल होना। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार व्यक्ति के गर्दन के आगे के हिस्से पर तिल होने का मतलब है कि आप अपने साथ सौभाग्य लेकर चलते हैं, वो बहुत भाग्यशाली होते हैं। ऐसा व्यक्ति अच्छा बोलने की कला से सभी को खुश रखता है और खूब पैसा कमाता है। ऐसे लोगों के जीवन में अगर मुश्किलें भी आती हैं तो वे उनका सामना बहुत आसानी से कर लेते हैं।
नंबर आठ, माथे के राइट साइड पर तिल होना। दोस्तों, जिन लोगों के माथे के राइट साइड पर तिल होता है तो ऐसे लोग जीवन में सभी भौतिक सुखों को प्राप्त करते हैं। वहीं ऐसे व्यक्ति बेहद मेहनती होते हैं और मेहनत से हर मुकाम को हासिल करते हैं। उनके किसी भी कार्य में किसी भी प्रकार की अड़चन नहीं आती है। नंबर नौ, हथेली के बीचों बीच तिल होना। दोस्तों, हथेली के बीचों बीच में तिल होना बेहद शुभ होता है। ऐसे लोगों को हमेशा किस्मत का साथ मिलता है। साथ ही ऐसे लोग अपनी मेहनत से समाज में अपनी अलग पहचान बनाते हैं। वहीं अगर मुट्ठी बंद होने पर हथेली में तिल आ जाता है तो ऐसे लोग जीवन भर बहुत कमाई करते हैं। उन्हें किसी भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है। नंबर दस, अंगूठे पर तिल होना। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिस व्यक्ति के अंगूठे पर पर तिल होता है वह बहुत भाग्यशाली होता है। ऐसे व्यक्ति की कामयाबी में कभी भी किसी भी प्रकार की अड़चन नहीं आती है। ऐसे व्यक्ति को हर जगह सफलता हासिल होती है, उन्हें हर एक काम में कामयाबी हासिल होती है। नंबर ग्यारह, आईब्रो के बीचों बीच तिल होना। दोस्तों, जिस व्यक्ति के आईब्रो के बीचों बीच तिल होता है, ऐसे व्यक्ति को जिंदगी में अपार सफलता प्राप्त होती है। ऐसे लोगों का भाग्य भी लगभग 35 की उम्र के बाद सूर्य के समान चमकता है। ऐसे व्यक्ति को जीवन में हर भौतिक सुख सुविधाएं मिलने के साथ लोगों के बीच खूब मान सम्मान मिलता है। ऐसे लोगों को 35 की उम्र के बाद धन की कोई कमी नहीं होती है। नंबर बारह, सीने के मध्य भाग में तिल होना। प्रिय मित्रों, व्यक्ति के सीने के मध्य भाग में तिल होना भाग्यवान माना जाता है। शरीर के इस भाग पर तिल होना धन प्राप्ति का संकेत देता है और जीवन सुखमय कटता है। साथ ही ऐसे व्यक्ति की इच्छाओं की पूर्ति समय-समय पर होती रहती है। इनको धन का कभी अभाव नहीं रहता है और अपनी मेहनत के दम पर अपना मुकाम हासिल करते हैं, जिससे कुटुंब में इनकी नई पहचान बनती है। नंबर तेरह, राइट साइड की भुजा पर तिल होना। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार व्यक्ति के राइट साइड की भुजा पर तिल होना प्रभुत्व संपन्न होता है। ऐसे व्यक्ति को धन ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है और समाज में काफी मान सम्मान मिलता है। हालांकि शुरुआत में चीजों की प्राप्ति के लिए थोड़ा संघर्ष करना पड़ता है, लेकिन मेहनत से हर क्षेत्र में कामयाब होते हैं और परिवार के साथ सुखमय जीवन व्यतीत करते हैं।
नंबर चौदह, हथेली के अशुभ तिल। ज्योतिषाचार्य ने बताया कि हथेली के शुक्र पर्वत पर तिल का होना अच्छा नहीं माना जाता है। इससे व्यक्ति के विचारों की पवित्रता खत्म हो जाती है और ऐसे लोगों का वैवाहिक जीवन मुश्किल भरा रहता है। इसके अलावा मंगल पर्वत पर तिल का होना जीवन में होने वाली दुर्घटनाओं का संकेत देता है। साथ ही इस स्थान पर तिल होना संपत्ति में नुकसान की भी सूचना देता है। वही बुध पर्वत पर तिल होना अचानक से होने वाले नुकसान का संकेत देता है। इसलिए ऐसे लोगों को आर्थिक मामलों में संभल कर चलने की जरूरत होती है। तो यही था दोस्तों आज की वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और आपके अपने चैनल Rangila Baba official को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ले ताकि आपको हमारी आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।